आई दोस्तों बढ़ते हैं यहां पर first important MS word की trick की तरफ और यह वाली trick तो हमें जादे तर use करनी परती है जब हम MS word में काम करते हैं अब जैसे कि यहां पर देखिए नाम लिखे है नाम के साथ इनके first name लिखा है और यहां पर लिखा है last name और अगर हम चाहते हैं यहां पर first name को separate करना last name के साथ तो अगर हम manually करेंगे तो बहुत time लग जाएगा तो इसके लिए मैं बताता हूँ एक simple trick अब जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर जो भी नाम लिखे हैं इनकी बीच में spaces है तो just आपने क्या करना है आपने अपने text को यहां पर select करना है select करने के बाद जाना यहां पर insert tab में और जाना यहां पर tables में आपको यहां पर option मिल जाएगा convert text to table का आप इस पर click करिए click करने के बाद आपके सामने वाली window open हो जाएगी यहां से select करना auto fit to content और यहां पर separate text at में आपने other पर click करना है और other में जो box है ना आगे इसके आगे आपने space type करना है क्योंकि हम चाहते जो spaces की बीच में यह table बन जाए automatically तो just मैं press कर ले तो यहां पर okay तो दिखेंगे आपके text यहां पर tables में convert हो गया है first name और last name दोनों अलग अलग हो गए है अगर आप इसको copy करना चाहते हैं नीचे मतब अलग से first name को तो just मैंने इसको select किया ctrl c से copy किया और नीचे जाके मैं करूँगा pay special तो just मैं right click करूँगा right click करने के बार मैं यहां पर pay special कर लेता हूँ pay keep as text only तो आप देखेंगे आपका first name यहां पर separate हो गया है इसे नंग से दोस्ता आप यहां पर last name को भी separate कर सकते हैं आए दोस्ता बढ़ते हैं यहां पर second important trick की तरफ तो दोस्तो पूरी वीडियो से देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत informative तो नमस्का दोस्तो मैं रुटेश आप सबका स्वागत करता हूं creative learning के channel में और दोस्तो अगर आप computer सीखना चाहते हैं यह computer related बहुत सारी tips and tricks चानना चाहते हैं तो नीचे देख रिटकर को subscribe button उस पर click कर लीजे साथी में bell icon को press कर लीजे ताकि आपको हमारे channel सुलेटे latest notification regularly मिलती रहे तो आई दोस्तो let's begin with this topic अब जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर MS Word में मैंने एक animated image insert करी मदब 3D image insert करी है dinosaur की और वैसे आप बहुत सारी अलग-अलग images insert कर सकते हैं MS Word में अगर आपने कोई भी presentation देनी है या कोई भी 3D model समझाने किसी को तो यह वाली जो trick है काफी काम आईगी अब इसको insert करना देखिए बहुत इसान है जैसे मैंने यहां पर click किया click करने के बाद में जाता हो यहां यहां पर insert tab में और यहां पर option मिल जाएगा आपको 3D model का आप इस पर click करिये नीचे click करिये stock 3D model का यहां पर बहुत सारे आपको categories मिल जाएंगी जिनमें से आप अपनी 3D image यहां पर choose कर सकते हैं जैसे कि मैं यहां पर 3D model यहां पर all animated models पर click करता हूं और जो उनसा भी model यहा है आपने उसको select कर लेना है जैसे कि मैंने heart का select कर लिया और again यहां पर मैंने insert कर लिया तो कुछी seconds में देखे यह process करेगा process करने के बाद आपको जो 3D model है वो आपके MS Word के document में insert हो जाएगा आप देख सकते हैं यहां पर मैंने heart का model insert किया है और यह pumping heart आपको देखे बता रह जब आपको invoice बना रहे बिल बना रहे MS Word में जहां पर आपको किसी number को text में convert करना पड़ता है अब जैसे कि अगर आपने कोई rupees लिखा है यहां पर जैसे 2000 rupees लिखा है आपको इसको text में करना है तो आप easily यहां पर MS Word में formula की मदद से कर सकते हैं आईए देख लिए कैसे करेंग control के साथ f9 button तो दो देखे curly brackets यहां पर insert हो जाएंगे तो just press करेंगे यहां पर equal to और equal to लिखने के बाद जो text आपने copy किया तो यहां पर paste कर लेना है control V से और यहां पर forward slash लगा के यहां पर star लगा के यहां पर लिखना है card text और यहां पर again यहां पर f9 button press करना है तो आप important जो कि fourth important trick की तरफ जिसको बोलते है spike cut and paste अब जैसे कि अगर आपने कोई भी text यहां से cut करना है दूसरी जगा paste करना है वो तो आप बहुत ही असानी से कर लेंगे उसके लिए हम control X और control V करते हैं लेकिन दोस्ता अगर आपने multiple text को एक साथ cut करना है और उसको एक साथ paste करना ह तो वो आप कैसे करेंगे तो उसके लिए हम use करेंगे spike cut and paste का तो जैस मैं अपने यहां पर text को select कर लेता हूं क्योंकि मैंने यहां से cut करना है तो मैंने select किया और press किया control plus F3 बटन तो आपका text लिखें यहां से cut हो गया है और मैं इस text को भी यहां से cut करना चाहता हूं तो जै यहां पर paste हो गया है तो इस feature का आप use कर सकते हैं में जिसको बोलते spike cut and paste आए दोस्तों बड़ते हैं यहां पर last important यहां पर tip centric की तरफ जो के MS word की जिसको बोलते है move paragraph अगर आपने एक paragraph को दूसरी जगा move करना है तो जातर हम copy paste करते हैं लेकिन आप इसको easily move कर सकते है shortcut की की म प्रेस करना है all shift or app arrow तो देखेंगे आपके यह वाले paragraph top पर यहां पर move हो गया है जहां पर भी आप रखना चाहते हैं और अगर downward move करना है तो all shift or down arrow से नीचे भी move कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप ऐसी सीखना चाहते MS word और भी detail में तो देखिए हमारा यहां पर online courses launch हो गय यहां पर enrollment कर लेंगे आपको यहां पर बहुत सारी pre-recorded video मिल जाएंगी जिनको step by step देखके अपनी knowledge को one step further enhance कर सकेंगे और साथी में दोस्तों जब आप course complete करेंगे आपको यहां पर completion certificate भी मिलेगा तो अभी देखिए इस course में कर लीचे enrollment क्या पता आप कौन सी चीज कब काम चाहिए तो मिलते दोस्तों इस course में until then goodbye take care